अखिल भारते कॉंगर्स कमेरिटी की अध्यक्ष माननी है शिरिमती सोनिया गांदी जी देश के पूर प्रधार मंतरी डक्टर ब्रम्नोन सिंग जी रहूल गांदी जी प्रिंका जी वे सम्मानित मंच और देश के कौने कौने से आयो है मेरे सबी बुजर्गो नौजवान साथियो मातर शक्ति वे जन सम्मुके में समलित सभी हमारे साथी देखिए आज पूरा देश के लोग यहां आए हैं रैली में भारत बचाओ के रैली जहां तक आर्थिक मंदी का सवाल है आर्थिक स्कृति का सवाल है चिनाम रम जी ने बता दिया डॉक्टर मर्मोन सिंग बैठे हैं और सब आपको चर्चा करेंगे मैं तो एक ही बात कह सकता हूं कि आज जो भारत बचाओ रैली है तो भारत कैसे बचेगा कैसे बचेगा भारत बारत जबी बचेगा जब इस देश का किसान बचेगा इस देश का मदूर बचेगा आज इस देश के किसान और मदू बर्बादी के कगार पर आपने देखा मंदी है और मेंगाई की दर घटाने के लिए और क्या कड़ सरकार केवल उसकी याच किस्क पे आ रही है इस देश के किसाना मजदूर पर आ रही है उसको रखने के लिए, महगाई की दर कम करने के लिए, रिजर्व बेंक का ब्याज कम करने के लिए, किसान को जो है, लाकत बढ़ रही है, दाम घट रहा है, उनको दाम नहीं मिल रहा है, आज एमस भी नहीं मिल रही, और नतीजा यह है, कि किसान करजे में डूबता जा रहा ह और फैक्ट्रियां बंद हो रही है बेरोजगारी बेतादाद प्हाल रही है मैं हर्याने से हूँ हर्याने में 2012 में जो बेरोजगारी का दर था दो दशबलवाट था और आज वो बढ़कर देश में सबसे ज़्यादा 28% हो गया तो आज बेरोजगारी इस दर पे पहुंच गई किसान करदे में डूब रहे इस सरकार ने कहा कि हम 2022 तक किसान के आमदनी दुगनी कर देगे कैसे दुगनी करेंगे अरे देड़ साल पहले में गया एक मंडी में कुरुख शेटर के पास वहां किसान नौ पैसे बेचा तो किसान की आमदनी अगर 22 में 18 पैसे मिलेंगे तो दुगनी हो जाएगी क्या दुगनी एक ही साथ से हो सकती है आज क्या दर है किसान का कितना दो दो परसंट इजाफा है जब तक 6 और 8 परसंट ग्रोथ नहीं होगी किसान की कैसे दुगनी होगी और दुगनी करने का तरीका एक ही है जितनी लागत है उसके उपर मुनाफ़ा दिया जाए जो वाइदा किया है स्वामी नाथन का जो इस सरकार बीजे भी सरकार ने वाइदा किया है वो लागू करो जितने रोजगार के हैं वो लागू करो जब ही भारत बसकता है आज बड़े बड़े नेता बैठे मैं इस से ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता मैं एक किसान का बेटा हूँ आज किसान बरबादी के कगार पे है अगर किसान को बचाना है तो कॉंग्रेस जरों से मेरी भी अपीर है मेरे सबी साती वरिशनेता बने है कि आज घर में बैठ कर नहीं किसान के साथ उसके साथ जमीन में लड़के हम आगे बढ़ा सकते हैं इनी शब्त के साथ बहुत बहुत दन्यवाद